हेलो एंड welcome दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि मैं लगभग तीन साल से भी ज़्यादा से रिपेयरिंग का काम कर रहा हूँ, खासकर के L C D L E D T V repairing. लेकिन उससे पहले से भी मैं इलेक्ट्रॉनिक्स का काम करता था। तो जब मैं रिपेयरिंग करता था उस समय हमें लगता था कि एक microscope होता तो बहुत ही अच्छा होता। तो फाइनली हमने एक microscope मंगवा लिया हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो फिक्स भी कर दिया हूँ। और डिस्प्ले आप यहाँ पे देख सकते हो, ये हमारा डिस्प्ले। और यहाँ पे देख सकते हो कितना छोटा, मतलब खाली ओपन आंखों में ये देखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हो कितना छोटा सा यहाँ पे रजिस्टर को कितना बड़ा करके यहाँ पे दिखा रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा ये microscope मैंने क्यों परचेज़ किया हूँ और इस microscope के अंदर क्या-क्या ऐसा फीचर्स है जो कि मैंने उसको देखते हुए इस microscope को मैंने परचेज़ किया हूँ और कहाँ से मैं परचेज़ किया हूँ और इसके ज़रिए किस तरीके से रिपेयरिंग किया जाता है, आज के इस वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करूंगा। तो अगर आप भी इस microscope टूल के बारे में अच्छे से जानकारी लेना चाहते हो तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ कि इसके साथ हमें और क्या-क्या चीज़ें मिला था। तो जब मैंने इस microscope को बॉक्स से बाहर निकाल रहा था उस समय मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड करके रखा था। तो चलिए दिखाता हूँ कि इसका क्वालिटी कैसा है और इसके साथ जो हमें सामान मिला है उस सामान का वजन कितना है वो हम देख लेते हैं।
तो ये रहा दोस्तों वो बॉक्स जो कि मैंने बाबा टूल से मंगवाया था। तो जल्दी से इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या सामान मिलता है। बॉक्स को ओपन करने के बाद ही सबसे पहले हमें देखने को मिलता है microscope का स्टैंड के साथ जो बेस मिलता है वो बेस। तो बेस का जो क्वालिटी की अगर बात करें तो आप देख सकते हो हाथ में लेते ही इसका जो वजन है काफ़ी ज़्यादा है। और जैसे ही इसके अंदर से मैंने पन्नी को निकाला तो इसका जो क्वालिटी का प्रीमियम जो क्वालिटी होता है वो फील हो रहा है। तो क्वालिटी में कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं है। तो इस microscope के साथ साथ हमने और दो तीन चीज़ें ऑर्डर किया था, चलिए एक एक करके हम देख लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए microscope का जो मेन कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का ये कैमरा देख सकते हो। इसी के ज़रिए ही हमारा जो microscope का काम करेगा, जो जूमिंग का काम करेगा और जो हम पीसीबी को देखेंगे इसी कैमरे के ज़रिए वो ई करेगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक एसडी कार्ड लगाने का स्लॉट है और उसके साथ साथ H D M I, U S B और एक पावर का केबल दिया गया है, यानी कि जैक दिया गया है। वहाँ से आप इसको ऑन कर सकते हो और इसके साथ साथ जो वीडियो क्वालिटी है आप वहाँ पे देख सकते हो और कैमरा देख सकते हो, जो लेंस है काफ़ी अच्छा है। तो चलिए इसके साथ साथ और भी क्या-क्या सामान मिलता है हम लोग एक एक बार करके देख लेंगे। तो सोल्डरिंग आयरन का जो बीट होता है उस बीट को क्लीन करने के लिए हमने एक क्लीनर भी ऑर्डर किया था जो कि हमारे पास सही सलामत आ चुका है। इसका क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है।
और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि microscope के नीचे जो लाइट लगाने के लिए एक रिंग लाइट भी यहाँ पे दिया गया है, तो मैं इसको नीचे रख देता हूँ। उसके साथ साथ यहाँ पे एक यूवी लाइट है जो कि हम जो सोल्डर मास्क होता है उसको सुखाने के लिए यानी कि हार्ड करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करेंगे। और ये कहाँ पे इस्तेमाल होते हैं, किस तरीके से इस्तेमाल होते हैं, हमारे अगले आने वाले वीडियो में आपको धीरे धीरे देखते रहेंगे, क्योंकि इस चीज़ को मेरे को बहुत दिन से इंतज़ार था और मेरे को ज़रूरत भी था, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर कर दिया था। उसके बाद यहाँ पे एक बारह वोल्ट का पावर अडेप्टर दिया है। उसके बाद एक H D M I cable आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा प्रीमियम क्वालिटी का H D M I cable भी दिया गया है, तो आपको अलग से H D M I cable खरीदने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे एक U S B type B cable दिया है, आपका जो microscope है उसको अपने सिस्टम के साथ यानी कि लैपटॉप और डेस्कटॉप के साथ कनेक्शन करने के लिए। यहाँ पे दो रबड़ बैंड भी है जो कि आपको कहीं पे भी लगाना होगा, तो हम देखेंगे बाद में। उसके साथ यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे शोल्डर मास्क मैंने ऑर्डर किया था ग्रीन कलर का, तो यहाँ पे बाबा टूल्स का, का हम इसको इस्तेमाल करके देखेंगे और इसका रिजल्ट भी हम चेक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक रोजिन पेस्ट मैंने ऑर्डर किया था जो कि 25 ग्राम का है, तो ये भी हमारे पास आ चुका है। उसके साथ हमें एक देख सकते हो लेंस भी मिला है जो कि 0.5 एम एम का है। जब हम पीसीबी पे काम करेंगे तो उसको ज़्यादा एरिया देखने के लिए ये हमारा लेंस काम करेगा, तो ये भी हमें उसी microscope के साथ ही मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि सारे कुछ एक साथ कंबाइन करके जो सेल करते हैं बाबा टूल्स वालों ने, तो जब हम इसको इस्तेमाल करेंगे हमारे काम के दौरान तभी हमें पता चलेगा इसका परफॉर्मेंस कैसा है। उसके साथ साथ आप यहाँ पे देख सकते हो रिमोट भी मिलता है, इस रिमोट के ज़रिए आप अपने microscope को कंट्रोल कर सकते हो। तो चलिए इसके अंदर हमारा जो मेन बॉडी है उस बॉडी को देखेंगे और जो बेस है और लेंस है इसके अंदर है। तो चलिए जल्दी से इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसका बेस कितना ज़्यादा अच्छा है। तो हमारा जो बेस का सारा सामान है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा सबसे पहले जो जूमिंग लेंस है जो कि हमें जूम करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो ये हमारा जूमिंग लेंस जो कि काफ़ी हैवी है। तो इसको मैं आपका इसका वज़न कितना है मैं आपको वेट मशीन के ज़रिए इसको वेट करके दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चले कि कितना अच्छा क्वालिटी है इन सारे चीज़ों का। देखिए अभी मैं इसको आपको मेज़र करके दिखाता हूँ, मतलब इसका वज़न माप के दिखाता हूँ। सबसे पहले जीरो कर ले रहा हूँ। यहाँ पे देखिए इसका वज़न लगभग 500 ग्राम, आप समझ सकते हो कि इतना कितना हार्ड है और इसका क्वालिटी कितना ज़्यादा अच्छा है। 500 ग्राम के आसपास, यानी कि 500 ग्राम से ज़्यादा ही होगा, 505-6 ग्राम के आसपास आपको देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पे होल्डर देखिए, जहाँ पे हमारा ये लेंस और जो हमारा कैमरा microscope है उस microscope को होल्ड करने के लिए ये हमारा स्टैंड है। स्टैंड का ये एक होल्डर आप कह सकते हो जो कि आपको आ, मतलब ऊपर नीचे करने के लिए इस्तेमाल होंगे ये। तो ये भी काफ़ी जो क्वालिटी है बहुत ही ज़बरदस्त है। और जब आप काम करोगे नीचे तो पीसीबी के ऊपर, तो किसी भी चीज़ को ऊपर या ज़्यादा फोकसिंग सही करने के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो।
तो इसका भी अगर वज़न आपको मापने जाऊँ तो बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो उस चीज़ को फिक्स करने के लिए यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे एक हमारा एल एन की दिया है इसको असेंबल करने के लिए और ये हमारा मेन स्टैंड जो कि हम स्टैंड के ऊपर इसको एक रॉड की तरह पकड़ के रखेंगे। तो चलिए इसका भी आपको वेट दिखा देता हूँ कि कितना ज़्यादा ये हैवी है, जो कि आपको रिपेयरिंग करते वक्त आपको बहुत ही आसानी हो जाएँगे, ये गिरने का चांसेस भी नहीं रहेगा। देखिए लगभग 700 ग्राम के आसपास इसका वज़न है। तो ये देखिए मतलब 700 ग्राम के आसपास इसका वज़न है। तो आपने देख लिया कि कितना अच्छा क्वालिटी है और इसका वज़न वगैरह सब कुछ आपने देख लिया। चलिए इसको जल्दी से मैं असेंबल कर देता हूँ और इसका जो पिक्चर क्वालिटी है और रिपेयरिंग करते वक्त आपको किस तरीके से दिखेंगे ये आपको दिखाता हूँ।
तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके ज़रिए आप किस तरीके से रिपेयर कर सकते हो। हालांकि इसके अंदर और एक कमी है जो कि मुझे कंफर्टेबल के लिए अभी तक नहीं मिला है। इसके साथ जो बेस मिला है आप देख सकते हो, ये हमें बेस की ज़रूरत नहीं है, हमें चाहिए एक बूम स्टैंड, जो कि हम इस microscope को इस microscope को हम जहाँ चाहूँ घुमा सकता हूँ। जैसे कि आप मान लीजिए कि यहाँ पे हमारा microscope फिक्स किया हुआ है, लेकिन जैसे ही हमें बूम स्टैंड मिलेगा और मैं जैसे ही बूम स्टैंड को फिक्स करूँगा तो इस microscope को मैं इस साइड इस साइड मतलब ये जो पूरा एरिया है पूरा एरिया को कवर कर लेगा। तो हमें अभी जो बूम स्टैंड नहीं मिल रहा है मार्केट से, जैसे ही मिलेगा वो मैं ऑर्डर कर दूंगा और रिपेयरिंग हमारा और भी इजी हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों अभी जो हमारे ये जो बेस मिला है ये सिर्फ और सिर्फ मदरबोर्ड रिपेयरिंग करने के लिए बेस्ट है, लेकिन अगर आप पैनल रिपेयर कर रहे हो तो पैनल रिपेयरिंग करने के लिए आपका जो स्पेस है वो ज़्यादा चाहिए होता है। और जो पैनल के अंदर यहाँ पे देख सकते हो, जो ये तो छोटा पैनल ये यहाँ से हो जाएगा रिपेयरिंग, जो इसके अंदर जो कंपोनेंट्स वगैरह लगा हुआ है तो यहाँ से तो हो जाएगा। लेकिन जो पैनल बत्तीस इंच या चालीस इंच का होता है वो यहाँ से हमारा फिट नहीं होगा, इसलिए हमें बूम स्टैंड की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास ये जो पैनल है, इस पैनल के अंदर जो सी के बी लाइन का ट्रैक है वो हमें कुछ छोटे-छोटे, बहुत ही छोटे-छोटे कंपोनेंट्स लगा हुआ है, तो हमें खाली आंखों में देखना बहुत ही मुश्किल है और वहाँ पे काम करना और भी बहुत मुश्किल है। तो इसी काम को मैं किस तरीके से microscope के ज़रिए मैं करता हूँ वही मैं आपको दिखाता हूँ। और इस microscope के अंदर जो खासियत मैं आपको बताया था कि इसके अंदर रिकॉर्डिंग का फीचर्स अभी है, तो इसलिए मैंने क्या किया कि जब मैं रिपेयरिंग का काम करूंगा इस microscope के जरिए तो उस समय मैं उस काम को रिकॉर्ड कर पाऊंगा और उस रिकॉर्डिंग का वीडियो फुटेज आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊंगा। इसमें क्या होगा कि आप लोगों को और भी आसानी हो जाएंगे जो बाकी जो सारे रिपेयरिंग का काम होता है वो समझना। तो देखिए दोस्तों, मैं तो सबसे पहले इसको मैं शुरू कर देता हूँ रिकॉर्डिंग यहाँ से।
रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुका है, आप डिस्प्ले पर देख सकते हो। और उसके साथ ही साथ हमने इस पैनल के अंदर क्या प्रॉब्लम है और किस तरीके से इसको रिपेयर करूंगा तो नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चलेगा। इसके अंदर लाइनिंग का प्रॉब्लम है और लाइनिंग का प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स किया जाता है नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चलेगा। तो देखिए दोस्तों, हमारे इस पैनल के अंदर यहाँ पे सी के बी लाइन का जो कंपोनेंट्स है बहुत ही छोटा सा, मतलब मैं अगर दिखाने जाऊँ, यहाँ पे हमारे पास एक छोटा सा मिनी देख सकते हो, ये हमारा किट है। इस किट के ज़रिए मैं इस साइड में रखता हूँ। देखिए कितना छोटा, देखिए किट के अंदर जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है उससे भी कितना छोटा रेजिस्टेंस आपको यहाँ पे लगा हुआ है। तो मैं सबसे पहले फोकसिंग ठीक कर लेता हूँ, तो हमारा फोकस ठीक हो गया है। तो मान लीजिए आपको कोई भी रेजिस्टेंस यहाँ से रिमूव करना है तो हमारा जो देख सकते हो बारीक सा जो सोल्डरिंग आयरन का बीट है वो आपको लेना होगा, जो कि इस तरीके का काम करने के लिए आपको इस्तेमाल करने होंगे। तो देखिए मान लीजिए इस छोटे से चीज़ को अगर आपको कहीं पे भी सोल्डरिंग करना है, डिसोल्डरिंग करना है या जंपर वायर लगाना है तो आप यहाँ से बहुत ही आसानी से कर पाओगे। देखिए तो मैं यहाँ से इसको हटाना हटाऊंगा, देखिए कितना आसानी से ये क्लियर हो चुका है। अगर आप इसको खाली आंखों में करने जाओगे तो ये बहुत ही मुश्किल होगा। और एक चीज़ यहाँ पे खासियत है दोस्तों कि जब आप मतलब काम करोगे इसके ऊपर तो आपको पीसीबी के तरफ देखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप क्या है कि डिस्प्ले पे देख के ही आप सारे के सारे काम कर पाओगे। तो चलिए अब मैं आप, आप बता देता हूँ कि इस microscope के अंदर और क्या क्या खासियत है। देखिए दोस्तों, आप जब भी कोई भी रिपेयरिंग का काम करोगे उस, उस समय अगर आपको किसी भी ट्रैक को ट्रैक करना है तो ये आपको मदद करेगा। उसके साथ ही साथ इसके अंदर आपको लगभग वन एट्टी एक्स तक आपको जूम का ऑप्शन मिल जाएंगे। ये यहाँ पे देख सकते हो कितना अच्छा जूम होता है और फोकस भी काफ़ी अच्छा है। और आप इसको बाद में अपग्रेड भी कर सकते हो। यहाँ पे हमारा जो अभी लेंस लगा हुआ है वो फाइव एक्स का five zero point five M M का लेंस लगा हुआ है, जो कि हमारे इसी के साथ मिला था। लेकिन बाद में आप इसके अंदर zero point seven M M का भी लेंस आप लगा सकते हो, जिसके जरिए और भी जो ज़्यादा एरिया है वो कवर हो जाएगा और रिपेयरिंग करते वक्त और भी आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। तो इसीलिए मैंने इस microscope को परचेस किया हूँ दोस्तों। तो चलिए अब मैं इसका जो रिकॉर्डिंग का फीचर से मैं बंद कर देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे हमारे पास एक देख सकते हो लाइट भी मिला है, रिंग लाइट आप बोल सकते हो इसको। जब हमें यहाँ पे काम करूँगा उस समय हमें लाइट कम या ज़्यादा अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उस समय ये हमारा काम काम पे आता है। I think दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि इस microscope का क्या काम है, किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, किस लिए मैंने परचेस किया हूँ। अगर अभी भी इसके microscope के बारे में कुछ भी आप जानकारी लेना चाहते हो, जो कि आपको लगता है इस वीडियो के अंदर मैंने नहीं बताया हूँ, तो आप नीचे कमेंट करके बताइए, मैं जल्दी इसके ऊपर वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों इस पैनल के अंदर क्या प्रॉब्लम है और इस पैनल को हम किस तरीके से रिपेयरिंग करेंगे, इसका भी वीडियो आपको कल देखने को मिलेंगे। और देख सकते हो एक एलजी का
बॉर्डरलेस पैनल है, यानी कि इसके अंदर कोई भी बॉर्डर नहीं है। आप देख सकते हो किसी भी साइड में कोई भी बॉर्डर नहीं है। तो एक बॉर्डरलेस पैनल के अंदर सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आती है वो लाइनिंग का प्रॉब्लम आती है। तो इसी के अंदर भी वही लाइनिंग का प्रॉब्लम है। तो इसको हम रिपेयर करेंगे और आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में पूरे डिटेल्स में जानकारी दूंगा कि इसको किस तरीके से रिपेयर करना है। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और इस वीडियो को अपने सारे टेक्नीशियन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट रखते हैं, रिपेयरिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, ताकि उनको भी पता चले कि हमारा जो माइक्रोस्कोप है कितना काम का है रिपेयरिंग करने के लिए। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए wish you all the best.